Hello students, you most welcome. ये Maths previous year questions का प्रैक्टिस सेट टू है और इस सेट के अगर आपने सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लिए तो ये समझो कि आप मैथ्स सब्जेक्ट के लिए पूरी तरह से प्रिपेयर हो। आप इस वीडियो के सारे क्वेश्चंस बनाने की कोशिश करो और अगर प्रॉब्लम हो रही है तो उस क्वेश्चन का सॉल्यूशन इस वीडियो में देख सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। ये एक सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है जिसमें हमको एक इक्वेशन दे रखी है और इसको हमको सोल्व करना है। ध्यान रखना, सबसे पहले ब्रैकेट सोल्व किया जाता है और इसमें सारे इक्वेशन में एक ही चिन्ह है, वो है भाग का। अब देखो इसको किस प्रकार से बनाएंगे। 90% बच्चे इस क्वेश्चन को सोल्व नहीं कर पाते हैं, इसलिए एग्जामिनर इसको बार-बार रिपीट कर रहा है। देखो सबसे पहले यहाँ पर ब्रैकेट सोल्व होगा। यहाँ पर हमें क्या करना है, देखो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से लिखा है एक बटे एक और इसके बटे में भी दो है। ध्यान रखना कि ये जो संख्या है अपने आप में सेपरेट है, एक के बटे में एक है और इसके बटे में एक है, ये कोई भिन्न नहीं है। अगर ये भिन्न होता तो उसका अलग तरह से सॉल्यूशन होता। यहाँ पर हर संख्या इसके इसके बटे में आ रही है, यहाँ पर हर संख्या अपने अपने बटे में जा रही है, यहाँ पर हर संख्या एक दूसरे के भाग में है, तो हमने इसको इस प्रकार से लिखा है। अब देखो अगर कोई संख्या भाग के रूप में इस प्रकार से लिखा है तो ध्यान रखना इसका सॉल्यूशन किस प्रकार से होगा। इसका सॉल्यूशन यहाँ पर जो अंश है इसके बटे में जो भी साइन रहेंगे भाग के, वो इसके बटे में गुणा के अंदर गुणा के रूप में कन्वर्ट हो जाएगी वो संख्या। जैसे इसके बटे में क्या है, एक बटे एक और ये भाग का चिन्ह चेंज हो जाएगा तो दो लिखा जाएगा। कहने का मतलब ये है कि जब आपको भाग की सीरीज़ दी हो तो पहली वाली संख्या के बटे में उसके बाद जो भी संख्या है वो उस संख्या के बटे में गुणा के रूप में इस तरह से कैलकुलेट होती है। ठीक है, तो यहाँ पर इसका आंसर क्या बनेगा, एक बटे दो। ये इसका सॉल्यूशन हुआ। ठीक है, आपने इतना तो सोल्व कर लिया। अब यहाँ पर देखो इसके आगे इस संख्या के बटे में एक बटे दो है, तो हम क्या करेंगे, इसको ध्यान से समझो। ये एक है ना, एक के बटे में कुछ नहीं है मतलब एक है समझो। अब ये भाग का चिन्ह कन्वर्ट हो जाएगा गुणा में, तो एक बटा दो बाद की संख्या पलट जाती है, मतलब एक बटा दो का क्या हो जाएगा, दो बटे एक। तो इसका आंसर यहाँ पे क्या निकलता है, सिर्फ और सिर्फ दो। ठीक है, यहाँ तक हमने सोल्व कर लिया, लेकिन इसके आगे भी एक लिखा है, मतलब कि ये जो हमने सोल्व किया है ये दो, इस दो के आगे भाग के साइन में कुछ इस प्रकार से संख्या लिखी है, कौन सी, ये वाली। तो यहाँ पर इसको हम सोल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक बटे दो इस प्रकार से। लेकिन अभी भी ये ब्रैकेट तक ही सोल्व हुआ है, मतलब कि ब्रैकेट तक ही हमने इसको सोल्व किया है। इसके आगे यहाँ पर लिखा है एक भागित जो हमने सोल्व किया है वो कुछ इस प्रकार से है यहाँ पर, ठीक है। अब इसको हमको सोल्व करना है। अब देखो यहाँ पर हमें क्या करना है, ये जो एक लिखा है इसके बटे में कुछ नहीं है, मतलब हम ये कह सकते हैं कि एक होगा। इस भाग के चिन्ह को हम गुणा में कन्वर्ट करेंगे तो बाद की संख्या बदल जाती है, पलट जाती है। एक बटे दो का क्या हो जाएगा, दो बटे एक, और इसका आंसर हम क्या निकालेंगे, दो। मतलब कह सकते हैं कि ये जो इक्वेशन है इसका मान दो होगा, मतलब ऑप्शन बी हमारा सही आंसर है। इस प्रकार से हम बोडमास रूल के अकॉर्डिंग इस इक्वेशन को सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको समझ में नहीं आया तो इस वीडियो को थोड़ा सा और रिवर्स में प्लेबैक करिए और इसको फिर से धीरे-धीरे समझो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये एक इक्वेशन दी है जो कि जोड़ के फॉर्मेट में है। यहाँ पर एग्जामिनर आपको दशमलव का कॉन्सेप्ट जानने की कोशिश कर रहा है। देखो ये क्वेश्चन एम पी एस आई 2016 और यूपी पुलिस 2023 रिसेंट में पूछा गया था, ठीक है। अब देखो इसको सोल्व किस प्रकार से किया जाता। हमको नौवीं दसवीं के बच्चों की तरह सोल्व नहीं करना है। यहाँ पर आप डायरेक्ट देखो कि दशमलव के बाद क्या प्रोसेस है। देखो अगर हम दशमलव के बाद की संख्या देखते हैं तो यहाँ एक संख्या है, यहाँ पे दो है, यहाँ पे तीन है। अब देखो दशमलव के जस्ट बाद यहाँ पर एक अंक है, यहाँ पर भी एक अंक है ये, और यहाँ पर भी एक अंक है, तो कितना हो जाएगा एक, दो और ये तीन। तो दशमलव के बाद हमारा तीन आएगा। और उसके बाद देखो दशमलव के एक अंक के बाद यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ पर ये एक है और यहाँ पर भी एक है, तो और एक और एक कितना हो गया दो। अब देखो सैकड़े के स्थान पर तो कुछ है ही नहीं समझो, मतलब थर्ड स्थान पर तो कुछ है नहीं, तो हम क्या कहेंगे यहाँ पर कुछ भी नहीं है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, तो सिर्फ एक है। तो यहाँ इस प्रकार से आप लिख सकते हैं वन टू थ्री। ये तो दशमलव के बाद का प्रारूप हुआ इसको डायरेक्ट लिखने के लिए। अगर हासिल का आता है तो हम फिर उसको इस तरीके से बनाना पड़ता है, लेकिन हम डायरेक्ट बोल सकते हैं दशमलव के बाद की संख्या को आप जोड़ो और आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, ठीक है। अब आगे देखो दशमलव के बाद यहाँ पर ग्यारह है, दशमलव के बाद एक सौ ग्यारह और यहाँ पे एक हज़ार एक सौ ग्यारह है। तो इकाई के अंक को जोड़ो, एक एक और एक, कितना हो गया तीन। ढाई अंक एक एक एक, कितना हो गया तीन। अब देखो सैकड़े के स्थान पर सिर्फ यहाँ पर है एक ये और एक ये, कितना हो गया दो। और फिर देखो यहाँ पर सिर्फ एक बचा है, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। इस प्रकार से आप इसको डायरेक्ट कैलकुलेट कर सकते हैं। शायद आपको समझ में नहीं आया होगा, लेकिन मैं आपको फिर से यहाँ पर बता देता हूँ। यहाँ पर क्या लिखा है एक हज़ार एक सौ ग्यारह दशमलव एक। अब हमको ये ध्यान रखना है कि दशमलव के नीचे ही दशमलव लगेगा। एक सौ ग्यारह लिखो आप, दशमलव ग्यारह, यहाँ फिर ग्यारह दशमलव एक सौ ग्यारह। तो हमने क्या किया, दशमलव के बाद इनको जोड़ा, तो हमने लिखा, इधर से भी जोड़ सकते हैं, एक ही बात है, हासिल का हम आगे ट्रांसफ़र कर देते हैं। यहाँ पे क्या बचा है, यहाँ पर एक, यहाँ पर दो और यहाँ पर तीन। अब यहाँ पर देखो तीन, यहाँ भी तीन, यहाँ दो और यहाँ पर एक। इस प्रकार से हमने इसको जोड़ा, जो कि हमने डायरेक्ट सॉल्व किया, ठीक है। मतलब हम कह सकते हैं कि यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी, क्योंकि ऑप्शन डी के अकॉर्डिंग हम बोल सकते हैं एक हज़ार दो सौ तैंतीस दशमलव तीन दो एक इसका सही आंसर है, जो कि ऑप्शन डी मैच कर रहा है, जो कि इसमें से कोई भी नहीं है, ठीक है। इस प्रकार से हम इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो एम पी एस आई में ये क्वेश्चन पूछा गया। इस क्वेश्चन में आपको पेन उठाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको घात का प्रोसेस पूछ रहा है। देखो यहाँ पर क्या लिखा है, माइनस एक की घात एक सौ पाँच प्लस माइनस एक की घात एक सौ चार। अब मैं आपको इसको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग समझाता हूँ। अगर मैं माइनस एक की घात तीन करता हूँ प्लस माइनस एक की घात अगर दो करता हूँ, तो हम इसको किस प्रकार सोल्व करते हैं। देखो यहाँ पर हम क्या लिखते हैं, माइनस एक गुणा माइनस एक गुणा माइनस एक, फिर हम जोड़ते। यहाँ पर अगर हम जोड़ते तो क्या होता, माइनस एक गुणा माइनस एक, तो देखो यहाँ पर माइनस और माइनस प्लस हो जाता, एक एकम एक तो आता ही, ठीक है। इसका आंसर क्या आता, एक एकम एक। मतलब देखो यहाँ पर साइन की अगर बात करें तो माइनस और माइनस प्लस, फिर प्लस से माइनस का गुणा होता तो डायरेक्ट यहाँ पर माइनस आता। अब ये प्लस का प्लस लगाओ आप, अब यहाँ पर देखो एक गुणा एक कितना, एक तो आता, लेकिन अब चिन्ह देखो माइनस और माइनस का गुणा होता तो चिन्ह तो प्लस का ही रहता। तो हम यहाँ पर क्या बोल सकते थे, एक में एक घटेगा तो ज़ीरो आंसर आएगा। अब देखो हमको समझने वाली बात यह है कि अगर माइनस वाली संख्या अगर रहे तो उसमें जो भी घात रहेगी, अगर विषम घात रहेगी तो चिन्ह माइनस का ही आएगा, और अगर सम घात रहेगी तो चिन्ह प्लस का होगा। अब देखो यहाँ पर विषम घात है ना, तो आंसर माइनस में आएगा और प्लस लगाओ आप। अब देखो माइनस एक की घात सम है तो आंसर आपका प्लस में आएगा, तो आप कह सकते हैं minus one plus one equal to zero, that is your correct answer. I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। आपका आंसर है option B, zero is right answer, ठीक है। अब शायद आप ये क्वेश्चन बना लोगे। देखो यहाँ पर लिखा है माइनस अट्ठारह को भाग देना है अट्ठारह से और उसमें जोड़ना है पच्चीस का भाग देकर माइनस पच्चीस का जो आंसर आएगा उसमें, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर क्लियर लिख देता हूँ, माइनस अट्ठारह का भाग आप दे दो अट्ठारह में, प्लस लगा है, आप पच्चीस का भाग दो पच्चीस से, जो कि माइनस की संख्या है। तो आप कुछ भी मत करो, आप डायरेक्ट काटोगे, लेकिन यहाँ पर ज़ीरो नहीं बचेगा क्योंकि अट्ठारह एकम अट्ठारह एक बार कटा है, माइनस वन रहेगा क्योंकि ये माइनस का चिन्ह इसके साथ है। यहाँ आप लगाओ प्लस, पच्चीस से पच्चीस काटोगे, लेकिन ध्यान रखना ये माइनस का साइन है तो माइनस वन रहेगा, ठीक है। अब देखो माइनस वन और माइनस वन कितना हो जाएगा, देखो यहाँ पर आप इस प्रकार से कर सकते हो प्लस माइनस माइनस, तो आपका आंसर क्या आएगा minus one minus one टू, वो भी माइनस का रहेगा, ठीक है। इस प्रकार से आपका आंसर क्या होगा, option B, option B is correct answer. आपको ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन सिर्फ और सिर्फ हमने समझने के लिए इसको करा। हम यहाँ पर डायरेक्ट सोल्व कर सकते हैं इसे। अठारह से अठारह काटो, माइनस एक बचा, प्लस लगा, पच्चीस से पच्चीस काटो जो कि माइनस एक था, तो हम क्या आंसर लाते हैं, माइनस माइनस जुड़ जाती संख्या जो कि माइनस में रहती, इस प्रकार से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। माइनस तीन बटा पाँच गुणा माइनस पंद्रह बटे आठ का गुणात्मक प्रतिलोम होगा। देखो ये क्वेश्चन एम पी एस आई और यूपी पुलिस में पूछा गया है। हम जो प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं ये सारे और सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पर ही डिपेंड रहेगा, ठीक है। अगर आपकी पढ़ाई पूरी तरह से कंप्लीट ना भी हुई हो तो आप इस सीरीज़ को ज्वाइन करो, यहाँ से आपको मैथ्स काफ़ी हद तक बनने लग जाएगा और आपको कई सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। देखो यहाँ पर लिखा है माइनस तीन बटे पाँच गुणा माइनस पंद्रह बटे आठ। पहले तो आप काटो, देखो हमेशा याद रखना कि अंश से हर कटता है गुणा में, चाहे हर इधर का हो या इधर का हो, चाहे अंश इधर का हो या इधर का हो, आप काट सकते हैं, लेकिन अंश से अंश नहीं कटेगा और हर से हर नहीं कटेगा, ठीक है। पाँच की टेबल से काटा पंद्रह को तीन बार, यहाँ पे क्या बचा है माइनस तीन बटे एक गुणा तीन बटे आठ। आप इसको जोड़ सकते हैं आराम से, मतलब गुणा कर सकते हैं आराम से, तीन तिया नौ जो कि माइनस का है बटे आठ आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर गुणात्मक प्रतिलोम कहा है, गुणात्मक प्रतिलोम का क्या मतलब हुआ, गुणात्मक प्रतिलोम का मतलब हुआ कि इसको उल्टा करना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आठ बटे नौ जो कि माइनस में है, इस प्रकार से, मतलब आठ बटा माइनस नौ, that is your correct answer, option D is right. याद रखना गुणात्मक प्रतिलोम बोले तो आपको संख्या को पलट देना है, अंश से हर हो जाएगा और हर से अंश हो जाएगा। लेकिन आप ये कभी मत करना कि माइनस वाली संख्या या भिन्न को प्लस में ले जाओगे, वो सिर्फ योज्य प्रतिलोम में होता है, ठीक है। I hope you understand that point. चलो आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पर ये इक्वेशन दी है छोटी सी, इसका कहा गया है पूर्ववर्ती निकालिए। देखो पहले तो हम इसको लिख लेते हैं, माइनस लगा है ब्रैकेट के बाहर, सात का वर्ग माइनस छः का वर्ग। लेकिन आप ध्यान रखना इसको पूर्ववर्ती निकाल कर आंसर निकालना है। पूर्ववर्ती का मतलब हुआ कि इसके पहले का अंक निकालना है। पहले का अंक कब आएगा, जब इसमें से एक जस्ट एक नंबर घटेगा, एक अंक कम होगा तो पहले का अंक आ जाएगा, ठीक है। ब्रैकेट के बाहर माइनस है, तो क्या हो जाएगा सात सातों उनपचास और यहाँ पे हो जाएगा छत्तीस माइनस एक। याद रखना ये पूर्ववर्ती निकालने के लिए हमने माइनस वन लगाया, मतलब कि एक पीछे वाला अंक। अब देखो उनपचास में से छत्तीस जाएगा तो कितना बचेगा यहाँ पर तेरह, जो कि माइनस में रहेगा, बाहर जो माइनस का साइन है तो अंदर गुणा होगा तो माइनस की संख्या बन जाएगी। यहाँ पर देखो उनपचास में से छत्तीस जाएंगे तो कितना बचेगा तेरह। बड़ी संख्या धन की है तो धन का रहता साइन, लेकिन बाहर माइनस है तो संख्या माइनस की कन्वर्ट हो जाएगी। माइनस वन करा, ठीक है। अब देखो माइनस और माइनस संख्या जुड़ जाएगी, कितना आएगा चौदह।
लेकिन ये बात हमेशा ध्यान रखना कि बड़ी संख्या माइनस की है तो चिन्ह आपको बड़ी संख्या का लगेगा, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो गया, माइनस चौदह, that is your correct answer, option C. ये एक छोटी सी इक्वेशन है जो कि यूपीएसआई 2016 में पूछा गया। पहले आप इस क्वेश्चन को ट्राई करो, उसके बाद अगर नहीं बनता है तो आप इस क्वेश्चन को इस वीडियो के माध्यम से समझो। देखो पहले हम इसको नोट कर लेते हैं, एक बटे चौंसठ गुणा जीरो दशमलव दो पाँच और यहाँ क्या लिखा है बराबर में एक बटे आठ गुणा और यहाँ पर क्या आएगा क्वेश्चन मार्क। एक बात हमेशा ध्यान रखना कि आपको डायरेक्ट यहाँ पर सोल्व करना है, एग्जाम में इस प्रकार से सजाना नहीं है, लिखना नहीं है। यहाँ पर जगह नहीं थी इसलिए हमने यहाँ पर लिखा। अब देखो आप इसे डायरेक्ट सोल्व करो, यहाँ पर क्या है देखो, यहाँ पर एक के बटे में ये दोनों संख्याएँ अंडर रूट में लिखा है। अंडर रूट में है इसका मतलब ये है कि अंदर से हमको वर्गमूल निकालना है। तो देखो चौंसठ का वर्गमूल क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, और यहाँ पर पच्चीस का वर्गमूल क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखना दशमलव के बाद दो अंक है तो यहाँ पर दशमलव के बाद सिर्फ एक ही अंक बाहर निकलेगा इस प्रकार से। ये आपने सोल्व कर लिया, जो कि यहाँ पर एक बटे आठ गुणा क्वेश्चन मार्क के बराबर वैल्यू निकलेगा। अब देखो आप यहाँ से आठ से आठ काट दो क्योंकि बराबर के साइन में है, एक ऊपर अंश में दोनों तरफ है और हर की संख्या कट सकती है। तो आपको ये पता चल गया कि क्वेश्चन मार्क की वैल्यू यहाँ पर क्या आ गई, जीरो दशमलव पाँच। आप कह सकते हैं कि यहाँ पर इसका आंसर है जीरो दशमलव पाँच, that is your correct answer. Okay, ये क्वेश्चन देखो, यदि अंडर रूट में ये इक्वेशन दी है जो कि एक धन एक्स बटा तेरह के बराबर है तो एक्स का मान निकालना है। यहाँ पर देखो हम क्या करेंगे, इस अंडर रूट की इक्वेशन को थोड़ा सा सोल्व करेंगे। यहाँ पर अगर हम सोल्व करते हैं तो देखो यहाँ पर हमने लिया एलसीएम 169, ये ऊपर चले गया 169 प्लस आपने 27 को इसमें जोड़ में लिखा। इधर क्या है एक्स प्लस एक वन प्लस एक्स बटे तेरह। अब देखो इसको सोल्व करेंगे हम तो अंडर रूट में वैल्यू क्या रहेगी, देखो एक सौ उनसत्तर तो है कंपलसरी। अब यहाँ पर कितना हो जाएगा देखो सात और नौ सोलह के छः, हासिल का आया एक, छः और तीन नौ और एक का एक, बराबर में वन प्लस एक्स बटे थर्टीन। अब देखो एक सौ उनसत्तर का वर्गमूल क्या होगा, एक सौ उनसत्तर का वर्गमूल तेरह होगा और एक सौ छन्नू का वर्गमूल क्या है, एक सौ छन्नू का वर्गमूल यहाँ पर चौदह है, ठीक है। अब देखो इसके बराबर में लिखा है एक्स बटे तेरह, लेकिन अगर हम यहाँ पर एक एक को इधर पक्षांतर करेंगे तो ये माइनस में चले जाएगा, बिल्कुल चले जाएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो हम एलसीएम लेंगे तो चौदह माइनस तेरह हो जाएगा, और यहाँ पर बटे में तेरह रहेगा। तो आप यहाँ पर बिल्कुल कह सकते हैं कि यहाँ पर x के बटे में यहाँ पर तेरह है तो हम इस साइड लिखते हैं तेरह, और यहाँ पर भी इस संख्या के बटे में तेरह है तो एक काम करते हैं हम यहाँ पर तेरह इस प्रकार से थोड़ा सा यहाँ पे लिख देते हैं। ये यहाँ पर हमने तेरह लिखा जो कि बराबर में है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं इस तेरह से इस तेरह को काट देते हैं, ठीक है। हमारे पास देखो चौदह माइनस तेरह मतलब कि एक्स की वैल्यू यहाँ पर क्या बच गई, एक्स की वैल्यू यहाँ पर एक बच गई जो कि एक्स के बराबर है। आप समझ रहे होंगे चौदह में से तेरह गया तो एक बचा और इधर एक्स की वैल्यू इसके बराबर हो गई, ठीक है। आप कह सकते हैं कि ऑप्शन बी हमारा सही आंसर है। देखो ये एक प्यारा सा क्वेश्चन देखो, एक ग्वाला 120 लीटर दूध ग्राहकों को तीन हज़ार तीन सौ साठ रुपये में बेचता है और व्यापारी उसे 240 लीटर दूध 6120 रुपये में बेचता है। ग्वाले को 240 लीटर दूध बेचने पर प्रति लीटर ग्राहकों से अतिरिक्त कितनी राशि प्राप्त होगी? देखो ग्वालिया ने जो 120 लीटर दूध ग्राहकों को तीन हज़ार तीन सौ साठ रुपये में बेचा, थोड़ा सा हम लिख लेते हैं, 120 लीटर जो दूध है वो दूध की कीमत कितनी है, तीन हज़ार तीन सौ साठ रुपये। तो हम यहाँ पर निकाल लेते हैं कि एक लीटर दूध की कीमत कितनी होगी यहाँ पे। तो हम एक काम करते हैं, यहाँ पर हम तीन हज़ार तीन सौ साठ में एक सौ बीस का भाग देते हैं। ज़ीरो से ज़ीरो गया, बारह की टेबल से काटा, जो कि यहाँ पर एक लीटर की यहाँ पर मात्रा निकलेगी। तो कितना हो रहा है यहाँ पर, यहाँ पर बारह दूना चौबीस जो है दो बच रहा है, और यहाँ पर हो जाएगा नौ, बारह अटे छियानवे, अट्ठाईस रुपये आ रहा है। ये इसका रुपया निकला है ना, मात्रा मतलब कि रुपये, एक लीटर का रुपये अट्ठाईस। अब यहाँ पर बोला गया है कि यदि उसे 240 लीटर दूध 6120 रुपये में बेचना पड़ता है तो आप एक लीटर दूध का वैल्यू निकाल लो। आप क्या करोगे, 6120 में 240 का भाग दो, ज़ीरो से ज़ीरो गया, बारह की टेबल से काटो, बारह दूना चौबीस और बारह पंजे साठ, एक बचा इसको दे दिया, क्या हो गया बारह, बारह एकम बारह। अब यहाँ पर देखो कितना हो रहा है, दो की टेबल से जाएगा कितनी बार, यहाँ पर पच्चीस बार, तो कंप्लीट चले जाएगा। फिर दशमलव यहाँ पर कितना हो जाएगा पाँच, तो पच्चीस दशमलव पाँच। अब देखो कितनी राशि प्राप्त हो गई है यहाँ पर, यहाँ पर इसको अट्ठाईस में से पच्चीस दशमलव पाँच घटेगा तो यहाँ पर देखो इसको इस प्रकार से घटाया जा सकता है। हालांकि आप डायरेक्ट करोगे तो कितना बचेगा, लेकिन आप इसको इस प्रकार से करो क्योंकि बड़ी संख्या अगर आ जाए तो आप इसको किस प्रकार से करोगे। पच्चीस में से आप पाँच घटा दो, अगर ऊपर कुछ नहीं आप जीरो जीरो लगाओ, बस इसको घटाओ, ज़ीरो देखो कुछ नहीं है तो दस बनाओ, दस में से पाँच जाएगा बचेगा पाँच, ये बन गया छः। तो देखो अट्ठाईस में से छब्बीस चले जाएंगे तो बचेंगे दो रुपये। तो आप कह सकते हैं कि आपको यहाँ पर ढाई रुपये की बचत हुई, मतलब ऑप्शन सी आपका सही आंसर है, ठीक है।
देखो इस प्रकार से आपको लगभग दो से तीन सेट में थोड़े इजी क्वेश्चन मिलेंगे, उसके बाद आपका हाई लेवल स्टार्ट हो जाएगा। अगर आपने ये दो तीन सेट स्टार्टिंग के देख लिए, मतलब कि आप गणित को सोल्व करने के आसान तरीके आराम से सीख गए हैं। उसके बाद अब आप प्रीवियस ईयर के अच्छे अच्छे क्वेश्चन भी सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको थोड़ा सा भी बेनिफिट हो रहा है तो आप इस सीरीज़ के साथ जुड़कर कंटिन्यू कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ शेयर करके उनका भला कर सकते हैं, ठीक है। इस सीरीज़ में आपको सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ही मिलेंगे, ठीक है। All the best.